आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दिल बहुत दुखी है दोस्तों ये खबर पढ़ के। इनफैक्ट ये मैंने अभी टाइम्स ऑफ इंडिया में एक खबर पढ़ी और बहुत ज़्यादा दुख है। ये खबर है दिल्ली की, साउथ दिल्ली की। रात के लगभग पौने दस बजे आर के पुरम फिटनेस सेंटर से पीयूष पाल जो है वो घर जा रहा था, ठीक है। कालकाजी में घर है, तो आईआईटी क्रॉसिंग से नेहरू रोड के लिए इसने पकड़ी और जो आउटर रिंग रोड है वो ली। ट्रैफिक रहती है वहां पे। अब ये अपने घर जा रहा था, एक फिल्म मेकर है, फिल्म मेकर मतलब फ्रीलांसर काम करता है ये, तीस साल का बच्चा। तो ये घर जा रहा था और बंटी जो कि छब्बीस साल का है, जो कि एक ड्राइवर है, वो आ रहा था। दोनों की टक्कर हुई, दोनों की टक्कर हुई। बंटी को एम्स ले जाया गया, हालत स्थिर है बंटी की, बट पीयूष की हालत बहुत ज्यादा गंभीर हो गई। दोनों ही INJURED, बहुत ज्यादा खून बह रहा था, वो तड़प रहा था। अब हुआ ये कि वहां पे जितने लोग थे, जितने वहां पे लोग थे, वो उसका वीडियो बना रहा है, सेल्फी ले रहे हैं। पंकज जैन आधे घंटे बाद वहां से गुजरते हैं। जब आधे घंटे बाद पंकज जैन वहां से गुजरे, गुड समारिटन की श्रेणी में जो आते हैं, जो कहते हैं ना कि समाज में अच्छे लोग हैं तो बुरे लोग भी हैं, तो पंकज जैन और कुछ लोग, क्या हुआ देखा तो देखा कि एक आदमी खून बहे जा रहा है लगातार, उसके सर से चोट है और कोई उसकी मदद नहीं कर रहा, उसकी वीडियो बना रहा है, सेल्फी ले रहा है उसके साथ। तो कुछ लोग और पंकज ने उनको ऑटो रिक्शा में बैठाया, ऑटो रिक्शा में बैठाया। ऑटो ड्राइवर का बहुत बहुत धन्यवाद, जितनी जल्दी से हो सका ऑटो ड्राइवर भागा, एक हॉस्पिटल ले गए, लेकिन वहां पे वो फैसिलिटी नहीं थी जहां पे पंकज का इलाज हो सके। फिर उसके बाद मल्टी स्पेशलिटी सेंटर जो है वो पंकज को ले जाया गया और वहां पे फिर पंकज का इलाज हुआ। अब जब पंकज का इलाज हुआ तो फिर डॉक्टर ने बहुत बचाने की कोशिश की, लेकिन खून बहुत ज्यादा बह गया था। और शाम साढ़े सवा पांच बजे अगले दिन ही वॉज डिक्लेयर्ड डेड। कालका जी जो इनका घर है वो बगल में था। अब जो मैं आपको बताने वाला हूं उससे आपको और गुस्सा आएगी। पेरेंट्स ने कॉल किया, कॉल कट, घंटी बजी, कॉल कट। कुछ दिन बाद फोन स्विच ऑफ। पता है क्या हुआ? जैसे ही यह भयानक एक्सीडेंट हुआ, फोन और लैपटॉप चुरा लिया। आप मदद की तो बात ही छोड़ दीजिए, यहां पे फोन और लैपटॉप तक चुरा लिया गया। पेरेंट्स का फोन आया, फोन काट दिया और फोन स्विच ऑफ कर दिया।
साउथ दिल्ली की यह बात है, दिल्ली का सबसे पॉश इलाका साउथ दिल्ली, जहां पे कथित बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल्स लोग रहते हैं, वहां की यह घटना है। एक तो मैं आपको यह भी बोलना चाहूंगा कि थोड़ा सा गाड़ी संभल के चलाएं। अभी मैं एक वीडियो देख रहा था, वो भी टाइम्स ऑफ इंडिया पे ही था, तो वो ऑपोजिट लेन में आ रहा था, ठीक है, और उधर से बस आई, रॉन्ग साइड, बस कुचलते हुए चली गई। रॉन्ग साइड में बिल्कुल मत आइए, एक दो मीटर मिनट बचाने के चक्कर में रिस्क मत लीजिए अपनी जिंदगी का, ठीक है। एकदम से होता है यूं, पता भी नहीं चलेगा आपको। अब यहां पे बड़ी बात क्या है? बड़ी बात यह है कि लोगों के अंदर इस इंसानियत मरती जा रही है, लोग खत्म होते जा रहे हैं। मुझे इतनी गुस्सा आई है पढ़ के, अगर उनके पेरेंट्स का कॉल उठा लिया जाता, बगल में ही थे वो, उनके पेरेंट्स जो हैं, पूजा की दुकान है इनके पिताजी की, पूजा की दुकान है, स्टॉल लगाते हैं, मतलब पूजा की प्रॉपर स्टॉल कहना हूं, दुकान है। तो अगर पिताजी का कॉल और सही समय पर अगर हॉस्पिटल पहुंचा दिया जाता, क्योंकि आधे घंटे एक घंटे गए, आधे एक घंटे इसमें गए, तो ये होता नहीं। पुलिस को कॉल किया गया, पीसीआर वैन को कॉल आई, पीसीआर साढ़े दस बजे आई रात में, और ये हादसा हुआ सीसीटीवी में पूरा ये कैद था। सीसीटीवी में हादसा जो है वो लगभग नौ पैंतालीस पे हुआ है ये। और अभी इन्होंने अपनी नई बा-, बाइक ली थी, हीरो एक्सपल्स, और ये एक्सीडेंट हुआ। तो बात वही है कि लोगों के अंदर इंसानियत मरती जा रही है। कहां मरोगे तुम लोग जो ऐसा कर रहे हैं, फोन चुरा रहे हैं, कोई मर रहा है उसको भी नहीं छोड़ रहे, लूट लो। कहां जाओगे, किस नर्क में जाओगे? कल को तुम्हारे साथ ऐसा ही होगा, तुम्हारे जब किसी के ऊपर बीतेगी, तुम्हारे घर वाले के ऊपर बीतेगी, तो उम्मीद मत रखना, क्योंकि हिसाब तो होता ही है सबका। पुलिस को, हालांकि पुलिस भी क्या करे, लेकिन फिर भी दिल्ली में बहुत सारे केसेस होते हैं चोरी के। मेरे साथ खुद हुआ एक बार, बच गया मैं, हुई नहीं। बट एक मैंने वीडियो देखा था, ट्रेन जब, वैसे भी जब दिल्ली के आउटर से ट्रेन जाती है तो कहते हैं कि भाई जो आपके कैमरे वैमरे हैं उसको सामान वामान की थोड़ी सब विंडो विंडो बंद कर दीजिए, क्योंकि वहां पे चोरी हो सकती है। वीडियो देखा था कि वो पता नहीं कौन सी ट्रेन थी, शताब्दी थी क्या थी, आराम से आया, बहुत स्लो हो गई थी ट्रेन, दरवाजा खोला, फोन उठा, भाग गया लेके औरत का। तो ये चीज है। तो चोरों पे तो नकेल पुलिस ही कसेगी, तो पुलिस को कार्रवाई करनी चाहिए, क्योंकि अगर समय पे मदद मिल जाती तो ये लड़का मरता नहीं, युवा है ये, तीस साल का। और जहां तक लोगों की बात है, पंकज जैन ये बोलते हैं कि मैं सरप्राइज्ड हूं कि लोग इतने इनसेंसिटिव कैसे हो सकते हैं। इसमें दोषी वो भी है, ये मर्डर है, ये एक्सीडेंट थोड़ी ना है। एक्सीडेंट का केस रजिस्टर हुआ है, बंटी छब्बीस साल का, उसकी हालत ठीक है।
वो भी घायल पड़ा था, तो एक्सीडेंट का केस रजिस्टर हुआ है, लेकिन ये तो मर्डर है। जितने भी लोग हैं वहां पे उन सबके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। एक तो देखिए अभी गुड समैरिटन्स जरूरी है। ये होता क्या ना, लोग इसलिए भी थोड़ा मदद नहीं करते कि झमेले में कौन फंसे, क्योंकि एक बार आपने मदद कर दी तो पुलिस के चक्कर आपको काटने पड़ सकते हैं, ये होता है। तो पहली बात तो सरकार को भी इस पर ध्यान देना चाहिए कि भाई कोई कुछ नहीं पूछा जाएगा, आपने मदद कर दी बस इतना काफी है। अच्छे लोग हैं, पंकज जैन आए और भी लोग आए, लेकिन आप ये देखिए बुरे लोग कितने हैं कि वहां पे वीडियो बना रहे हैं, कोई मर रहा है इंसान, वहां पे वीडियो बना रहे हैं। अगर आपके साथ देखिए कभी भी जिंदगी में ऐसी स्थिति आए तो पहले मदद करिएगा, सबसे पहले, जितनी जल्दी से जल्दी हो सके। आप भगवानी हैं फिर समझ लीजिए, क्योंकि आपने एक जिंदगी बचा ली है। अगर कभी भी ऐसी स्थिति आपको दिखे तो सबसे पहले भागिए हॉस्पिटल लेके, तुरंत एंबुलेंस बुलाइए, कुछ भी करिए, लेकिन वहां पे खड़े मत रहिए, वरना तो उसमें आप भी शामिल हैं। और कर्मों का जाल कुछ ऐसा होता है ना कि श्राप ऐसा लगता है, कुछ ऐसा श्रापित जीवन हो जाता है, फिर आप इससे कभी बच नहीं सकते, आप गए काम से। इतना खतरनाक, इतना खराब जीवन, आपको क्या लगता है ये लोग जो चुपचाप बैठे हैं ये खत्म है ना? तो बहुत ज्यादा दुख हुआ मुझे ये न्यूज पढ़ के, और मैं इसीलिए मैंने एक वीडियो भी बनाया कि कभी भी, कभी भी अगर आपके सामने लगे कोई किसी को मदद की जरूरत है तो जरूर करें, स्पेशली इस तरीके की, पीछे मत हटिए, क्योंकि आपके समझ लीजिए कि आप अपने ऊपर इसको लेकर देखिए, आपके एक एफर्ट से किसी की जिंदगी बच सकती है, किसी का परिवार बच सकता है। कुछ नहीं पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.